हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू दा सक्सेस केंद्रा फ्रेंड्स देखें आज इस वीडियो में हम लोग 67 बीपेसी पीटी रिएकजाम जो 30 सितंबर 2022 को होना है उसके लिए द्रिश्टी आइसका जो सेक्सिनल टेस्ट सीरीज है उसको इस वीडियो में कबर करेंगे और इसमें हम लोग हिस्ट्री के यानि कि केवल हिस्ट्री के 150 इंपोर्टेंट को सिंस को कवर करेंगे जैसे मैं ने बताया कि यह सेक्सिनल टेस्ट है सब्जक्ट वाइस दिया गया है तो आज इसमें हिस्ट्री कवर कर लेंगे कल मैं आपको प्वालिटी और जोगराफी परसो करवा द था तो फ्रेंट्स इसका राइट अंसर ऑप्सन नंबर सी हो जाएगा की कट अगला प्रश्ण हमारा किनमलिकित में से किस प्राचीन सासक ने एक राट की उपादी धारण की थी अगर आपको एंसर पहले से पता है तो एंसर आप कमेंट बॉक्स में देखरके बताती जाए और देखे खारवेल के हाथी गुंफा अभिलेक से महा पदमनंद द्वारा कलिंग विजय जैन मुरी जीन सेन की एक जैन तिर्थंकर की प्रतिमा उठा ले जाने तथा कलिंग में एक नहर निर्बान करवाने की भी जानकारी प्राप्त होती है किस से तो खारवेल के हाथी गुंफा अभिलेक से ठीक है चलिए आगे बढ़ेंगे next question कर लेंगे कि गुप्त कालीन सिक्के बिहार के किस अस्थान पर पाए गये थे देखे यहां पर पूचा गया है गुप्त कालीन सिक्के तो देखे राइट अंसर इसका हो जाएगा गा गुप्त कालीन सिक्के जो है यह पाए गया है कहां से तो फ्रेंट्स हाजिपूर से option number A इसका राइट अंसर हो जाएगा ठीक है बिहार में चांदी के बने आहत सिक्के पटना के गोलकपूर और पूरुनिया में पाए गया है इस बात को आप देहान रखेंगे बकसर और चिरांद के सिक्के कुसान काली सिखें जो कि प्रश्ण में पूछा गया है यह कहां से पाएगा है तो फ्रेंट्स यह हाजीपूर से पाएगया है नेक्स्ट कुस्टन है कि प्रसेद्य सासक मेधिनी राय का संबंद किस वंस से था कि तो देके राइट अंसर हो जाएगा चेरों और सो ऑप्सान नमबर A इ किसके द्वारा की गई थी तो फ्रेंट्स ये की गई थी धरमपाल के द्वारा ठीक है याद रखेंगे मैं बिल्कुल जल्दी में आपका रिविजन करवा दूँगा बिल्कुल आपका समय विष्ट मैं नहीं करना हूँ चलिए नेक्स्ट कुस्टन देखेंगे चठा प्रश्ण है कि बिहार पर पहला मुस्लिम आकरमनकारी निमलिखित में से कौन था तो फ्रेंट्स ये कौन था ये था बक्तियार खिल जी अब से नमबर इसका सी राइट अंसर हो जाएगा बक्तियार खिल जी ठीक है ध्यान रख चलिए अगला प्रशन करेंगे मोहंमद बक्तियार खिल जी बिहार पर आक्रमन करने वाला पहला मुस्लिम आकरमनकारी था वह कुतविदीन का सेनापति था चलिए कोस्तन सेबन करेंगे अब करेंगे कूस्तन स्य क्ल veramente कि नर्तिकी की प्रसिद्य कान्ग से मुर्थी उसका प्राचीन भारत की प्रसिद्य रचना ऐख यह सुधरक की रचना है तो याद रखेंगे यह सूधरक की रचना छलियो उसका बार दिखेगा कि कुमारार के कुमार की चाक ़ाखे का विसकार निमलिकित में से किस काल में हुआ बदाई राइट अनसर इसके क्या हो जागा ज efficacy अगर आपको answer पहले से पता है रह metro comment में दे करके बदाती चलिएगा नौ पासानकाल में ठीक है आयरुवेद की सबसे पहला दर्ज सहिंता कौन सी है तो यह सहिंता जो है फ्रेंट्स यहां कौन सी है तो यह है आपका चरक सहिंता ठीक है चरक सहिंता चलिए और चरक सहिंता कारेट चिकित्सा से संबंदित है इसको याद रखेगा आयरुवेद की उत्पत्ति वैधिक युग में हुई हुए कि अगला प्रश्चन करेंगे कि मिनाख्चienia सुंदरिश्वर मंदिर का निर्मान किस ने कर odor था ऊच्हों मदरौय में स्थित है मिनाख्चि सुंदरिश्वर मंदिर इसका निर्बान पांडे सासक कुल सेखर ने करवाया था तो यहां पर दिखे पांडे हो जाएगा आपसन नमबर इसका डी राइट अंसर हो जाएगा और यहां मंदिर भगवान सीव की पत्नी देवी मिनाक्षी को समर पित है अगला प्रश्ण है हमारा कि भारत के निमलिखि यहां तो तीसरी जो है यहां आजड़ी गए थी और सुख के सासनकाल में पाटली पूत्र में और इसके अधेक्सता मोगली पूत्र तीसने किया था याद रखिएगा अचा यहां पर मैं आपको एक एक्ट्रा चीज़ बता रहा हूं अगर आपसे इस तरह से प्रश्न पु ये हरेंक वंस के जारान हुआ था अजात सत्रू के समय में अगर दूसरा पुछा जाए तो दूसरा सिसुनाग वंस के काला सोक के समय में हो हीती कहां पर तो वैसाली में तीसरा असोक के समय में और असोक जो थे ये मौरे वंस के सा सकते चोथा कनिस्क के समय में कुंडल वन कस और कनिस्क कुशान मंस का सबसे प्रतापी सासक था इन सबको आप ध्यान रखिएगा ठीक है पाटले पुत्र इसका करेक्ट अंसर हो जाएगा चलिए अगला प्रशन कर लेंगे किन्यम लेखित में से किसने भारती उप महादी पर सबसे पहले आकरमन किया था तो सबसे पहले आकरमन जो किया था ये पूछा गया है तो देखिए भारत पर आकरमन करने वाले सबसे पहले सासक जो थे ये यूनानी थे ठीक है कौन थे यूनानी थे उसके बाद एखिए सक आये फिर कुसान फिर तूर्क ठीक है तो सबसे पहले यूनानी आये थे यूनानी इसका संपरदाकृत बतायत इसका राइट शर Delicious Community कि अगरा प्रश्ण कि इसी धर्म संपरदाय से संबंदी थे तो वताईए सब्सुत हो स्थाया सकते और इसका अर्थ संपूर्ण जियान आ संपोन घ्यान civil स्थाया इसका अबत करें ऑप अस्थल पर gonna पर और मोहन जो जारव पुछा गया है जो कि सिंदु नदीकेट पर है ठीके चलिए नेक्स्ट कुश्चन कर लेंगी कि भीमबेट का सेल आसर है भारत की किस राजय में इस्तित है तो भीमबेट का जो है यह मद्दप्रदेश में है कहां पर है मद्दप्रदेश में है याद मद्द भारत की पठार के दक्षिनी किनारे पर बिंद्ध परवत के गिरिपिठ में यहां इस्तित है क्लिए तो राइट इसका हो जाएगा मद्दप्रदेश में कुश्चन नमबर 19 देखेगा कि किस सिलालेख ने पहली बार असुक नाम का उलेख जो है किया था तो इसका क प्रशन को ध्यान से पढ़ने की जरूरत है यहां उपयोग पूछा गया है खोजज जो हुआ था यह पुरा पसान यूग में हुआ था पूरापासान काल में हुआ था लेकिन यहाँ उप्योग जो हुआ था उप्योग का जो साक्ष प्राप्थ हुआ है यह आपका नौ पासान योग में क्लियर हो गया ना आपका खोज हुआ था पुरा पासान में लेकिन उप्योग के जो साक्ष मिले हैं यह मिले हैं आपके नौ पासान योग से क्लियर चलियर अगला प्रश्ण की जैन ध्रम में यहां माना जाता है कि जगत सारवभमिक खलेस्तन दिया गया है द्वारा सिर्जित और चलायमान है तो फ्रेंट्स यह है आपका नियम द्वारा ठीक है नियम के द्वारा तो राइटन सर इसका हो जाएगा यहां पर ओप्सन ज्यान मिमान सा और जीववाद का पर्थिपादन करता है चले नेक्स्ट कोशन करेंगे हम कि भारत में सत्रंज की खेल की उत्पत्ती हुई सत्रंज की खेल की उत्पत्ती और देखे फ्रेंट्स अभी इससे जश्ट पहले वाले वीडियो में मैंने आपको 1857 की क्रांती उस की बिहार हिस्ट्री बिहार का मॉडर्ण हिस्ट्री को मैंने एक ही वीडियो में आपको कवर कराया हुआ है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा देख लीजेगा तो देखे भारत में सत्रंज खेल की उत्पत्ती जो हुई थी यह आपसे पुछा जा रहा है त समय इस खेल को चतुरंग के नाम से जाना जाता था उजराना जाता ठाओ अगला प्रश्ण कि सिकंदर ने भारत पर आक्रमन किया था सिकंदर ने भारत पर आक्रमनуса किया था भताए तो dai के चे словे तो ऑस चीनाब के बिच जो राजी के सासक थे पूरस उनको चुनावती दी थी और आपने पढ़ा भी होगा हाईडे स्पीज का यूद या पूरस और किसके विच्वा था या सिकंद्र के मद्ध हुआ था उसको आदिके निमनेलिकित में से किसके सासनकाल के दौरान हैंस्वांग भारत आया था तो हैंस्वांग आया फॉयस से को साइसनकाल में ठीक है कि अगला कर यहां पर 25 तीण सीरवाली महेश मुर्ति की विचाल पर तिमा किस अस्थान पर अवस्तित है तो यह जो वस्तित है यह कहां पर है यहां एलीफेंटा में ठीक है एलीफेंटा इसका राइटएंसर हो जाएगा देखिए द्धारा पूरी के रूप में बाइब त्विए जहां पड़ता है रूप से ये तीन जीश के अलग अलग भगवान संकर के अलग अलग रूपों का परति निधृत्तों करते हैं हैं ठीक तो ऐडिपन्ट ऑजाएगा का राइट अंसर उसके बाद कि मोरे समराज के प्रांत अमंती पत की राजधानी का नाम क्या था तो अमंती की राजधानी जो थी यह आप से पुछा जा रहा है तो फ्रेंट्स यहां उज्जाएनी थी ठीक है चलिए नेक्ष्ट कुस्टन कर लेंगे कि नम्रेखित में से मंदिर फिर लक्षमन मंदिर फिर मोडेरा का सुर्य मंदिर और फिर कामक्या मंदिर तो अप्सिन नमर यहां पर देखेंगे यह आपका सही विकल्प दिया गया है ठीक है महाबली पूरम में टर्टीय मंदिर जिसको की सोर टेंपल कहा जाता है नरसिंग बर्मन दूतिय के स लगशन काल में बन वाय गया था कि लिए चलिए उसके बाद यहाँ पर देखेंगे उसके बाद आपका लक्षमन दिर चंदेल सासक के समद्व राजा धंग के द्वारा जो है यह बनवाया गया था मोडेरा का सुर्य मंदर निर्मान सोलंकी राज मंस के राजा भीम देव पर्थम ने करवाया था और कामक्या मंदर कामक्या देवी को समर्पित एक सक्तिसाली पीठ है जिसका निर्मान असम में 17 सताबदी में किया गया था यह वाला करम सही दिया गया है उसका बाद देखेगा कि मत्विलहास प्रहसन की रचना किसने किया है तो इसकी रचना जो है किया है किसने तो महेंद्र वर्मन प्रथम ने ठीक ह माना जाता है तो तमिल साहित का जनक माना जाता है किसको तो यह रिशी अगस्त को अप्से नमबर यह हो जाएगा राइट अंसर इसका शेले उसका बद अगला प्रशन करेंगे कि भारत में सिंदु घाटी सभ्यता के सबसे पूर्वी अस्थल को तो देखे इसका राइट । शलत्रत के सबसे कम अवधि तक पूछा गया है तो सबसे कम अवधि तक सासन किया है खessä किया है किस ने किया है ख designs क्या हो जाएगा तो प्रशन करेंगे सबसे कम । अगला अगला प्रश्शुन करेंगे नेक्ष्ट कुश्शन है हमारा कि प्राचीन संस्कृत गरंथों में लिखे यवनपश्ध यह संदर्वित करता है तो देख er會 सिखो किस सूफी सिलसे का अनुवाई था तो दारा सिखो जो था यहां कादरी सिलसिला का, ठीक है, अप्सन नमर ए राइट अंसर इसका हो जायेगा, चली आगे बढ़ेंगे, next question कर लेंगे, और यहां दारा सिखो जो था, यह सहाजहा का पूतर था, या भी आप द्यान रखेंगे झाली नेच्ट कोर्शन है कि युदू जो लड़ा गया था और दक्कन की विजापूर, बीदर, अहमदुरण और गोल्गुन्टा ये दूसरी तरफ थे ठीक है चलिए नेक्स कुछन है कि निमलिकीत में से किस ने विजेनगर समराज के अस्थापना किया था तो विजेनगर समराज के अस्थापना 1336 में हरियर और बुक्का नामक दो भायों ने किया था ठीक है तो हरियर और बुक्का नामक दो भायों ने किया था अगला प्रश् सवा था जहांगीर ठीक है जहांगीर इसका राइट अंसर हो जाएगा ओप्सन नबर डी हो जाएगा करेक्ट अंसर से 1137 हो जाएगा यहां में लिख जे रहा हूं एक हजार से 1137 उसके बाद इनका जो जीवन काल रहा था गुरुनानक का गुरुनानक का हो जाएगा 1479 से लेकर के 1549 फिर चैतन्य का हो जाएगा आपका 1486 से 1534 और मेरा भाई का हो जाएगा 1498 से 1557 ठीक है चलो इसका बाद दिख सार के रचनाकार हैं कामंदक और सी हो जाएगा राइट इंसर ठीक है इसको आप ध्यान रखिएगा चलिए अगला प्रश्न करेंगे नेक्स्ट कुस्चन हमारा कि पानिपत का तीसरा युदुकब हुआ था तो यहां आमद साब्दाली और मराठो के मध हुआ था 1761 में और 1726 के पानिपत का प्रथम युद हुआ था उसी में किया था नेक्स्ट कुस्चन हमारा कि प्रसासनिक प्रनाले मंसबदारी मुगल समराज में शुरू किया था तो मुगल समराज में यहां शुरू किया था अकबर ने और यहां जो लिया गया था मंसबदारी प्रथा को यह एंसर हो जाएगा अलाय धर्वाजмы किया गया था थीक के चलिए उसका पाध अगला प्रो लिए को के नेक्ष्ट कुस्टन करेंगे में अगला प्रुष्ण प्रशन हमारा कि कौन सा मुगल सासक उसकी कबर के स्थान के साथ सही सुमिलित नहीं है बताई इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा सही सुमिलित कौन साइस में से नहीं है अब यहाँ पर ध्यान देने की बात है ठीक है बहुत ही ध्यान से देखेगा देखे इसका जो राइट अंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह आपका सीधे मैं पहले एंसर बताता हूं फिर आपको बाद में इसका एक्स्प्लेनेशन बताऊंगा तो यहाँ पर देखिए और यह हो जाएगा जहांगीर आगरा यह नहीं है जहांगीर आगरा ठीक है जहांगीर के कहां पर है लाहौर में है इसका मकबरा आगरा में नहीं है जहांगीरा वहीं लहू गिर गया इस तरह से याद मायु दिली यह करेक्ट है उसका बद इक सुल्तान ने दीवाने मस्तकराज विभाग की स्थापना किया था तो इसको भी याद रखना है अल्हुदिन खिलजी ने प्रणाली को लागो करने के लिए उसने दिवानें मुस्तकराज नामक प्रिथक विभाग का कहतन वी कि इस कबाद की निम्लेखित में से चिससे कवाली का जरपाना जाता है तो कवाली का जरणे है यहां अमीर को भुष्षयों को तबला और सितार और जनक माना जाता है ध्यान रखिएगा उसका बाद next question देखेंगे अगला प्रश्ण हाई कि अश्ट प्रधान नामक प्रसास्निक बहुस्ता शुरू की गई थी तो फ्रेंट्स यह सीवाजी के द्वारा की गई थी ठीक है अश्ट प्रधान में जो सबसे प्रमुक पद होता थ जो सुमंध होता था यह विदेह समंत्री होता था यह याद रखेंगे कभी-कभी पूछा जाता है सुमंट का पद यह उता था यह स्ब्स मंत्री होता था चैकर आगे बढ़ेंगे कि सखेंग', कुष्ण डी हो जाएगा राइट अंसर कबीर की है चलिए नेक्स्ट कुस्सन करेंगे अगला प्रश्ण हमारा कुस्छम No.48 है कि मद्धेकाल के दॉरार निमलेखित में से कौन तिरिपक्षी संगर्स में भागिदार नहीं था तिरिपक्षिय संगर्स में भागिदार नहीं था बताई राइट अंसर इसका क्या हो जाएगा तो दीके तिरिपक्षिय संगर्स जो हुआ था इसमें पाल परतिहार और राष्ट्रकूट बंस के सा सकते ठीक है पाल परतिहार और राष्ट्रकूट इसमें छोल नहीं था अप समय जो हुआ था ना उस समय बिहार में ही रोहिनी जो कि आप जारखंड में है तो बिहार में हुआ था सबसे पहले तो यह आपका रोहिनी हो जाएगा ठीक है लेकिन अगर अभी देखिए भी पेसी है अभी कुछ भी कर सकता है कि इसके पास एक ब्रहमास्त्र है और वो ऑप् देखिए नेमलेकित में से कौन से युगम सही सुमयलित यहाँ पर नहीं है एक तरफ यूद दिया गया है और दूसरी तरफ जो है आपको यहाँ पर यह कब हुआ था दिया गया और पुछा गया है कि सुमयलित नहीं है देखिए चोसा के यूद जो है यह हुआ था पंदर और से भासा में चंदों की रशना किया था किस्ट ने सिकंदर लोदी ने तो आप्शन नुमर यह हो जाएगा सिकंदर लोदी ऑप्शन में नहीं दिया गया है ठीक है चले नेक्स्ट कोर्षन करेंगे कि नमलखित में से किस ने बिहार के मुझभपर पुर जिले के कोलुवा म है और सूक इसका राइट अंसर हो जाएगा ठीक है उसके बाद देखेगा कि इन विद्रोहो आंदोलोनों विद्रोहिय का सही कालनुक्रमिक क्रम क्या है यहां पर आप से क्रम पूछा जा रहा है इनका तो यहां पर आप देखिएगा इसका जो राइट अंसर हो जाएगा फ् दिखे अप्सिन नमर्डी होगा इसका यहां पर दिया गया देखे नोनिया मैं आपको बताया था नोनिया विद्रों 1770 से 1880 के दर्मयान भूमिज विद्रों जो हुआ था यह आपका हुआ था कर लेंगे अगला प्रसंद देखे 54 नंबर है कि नमनिकित में से कौनसा छेत्र बिहार में 1870 के विद्रों के नित्रित करने वाले अपने नेताओं के साथ सुमेलित नहीं है तो यहां पर देखे फ्रेंड्स रोहतास से अमर सिंग जीने किया था यह सही है नवादा से जो है न यहां पर पुछा उमेलित नहीं है तो यहां पर पुछाएगाँ नाठेक माल मीले लियाकत अली ने इलाहबाद और बनारस से किया है यहां पर दिखेगा इलाहाबाद दिया गया है तो इसका option number यहां पर D हो जाएगा ठीक है चलिए लखनोव से क्या है बेगम हजर्त महल ने ठीक है चलिए next question कर लेंगे अगला प्रश्ण है हमारा कि इन अम्रेकित में से किसे हडपा कालिन मोहरों द्वारा चितरित नहीं किया गया है बताई इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा तो यहाँ पर दिखेगा तो इसका कारेक्ट अंसर आपका देखे हडपा से प्राप्त मोहरे हमें सिंदु घाटी सबयता के बारे में उपयोगी जानकारी प्रजान करती है और यह मोहरे सेल खड़ी पत्थर और तेरा कोटा और तामबे से बनी हुई थी ठीक है और देखे कुछ मोहरों पर जो है मानव आथवा पस्वो की आकरिती उतक्रिन है और यह मोहरे जो है आथाकार, गोलाकार और बेलनाकार भी है उसके बाद नेक्ष्ट कूशन कर लेंगे अगला प्रशन है हमारा कि बंगाल में 12 सरकार प्रणाली शुरू की गई थी तो यह की गई थी रोबर्ट कलाइब के दवारा अप्सन नंबर बी राइट अंसर हो जाएगा रोबर्ट कलाइड के द्वारा शुरू किया गया था ठीक है और यहां प्रणाली 1765 से 1772 की ओधी के दोरान प्रचलन में रही थी उसके बाद दिखेगा कि बिहार में साइमन कमिशन का बहिसकार करने के लिए सर्वदलिय बैठा का नत्रीत्व किसने किया था तो तो करेक्ट इंसर इसका हो जाएगा अनुनाग नाराइज सिनहाने अप्सन नंबर इसका भी हो जाएगा नेक्स्ट कुस्टन कर लेंगे को सब्सक्राइब 59 है हमारा यहां पर दिखेगा कि भारती राष्टी कोंगरिस के अस्थापना के सम फ्रेंट्स उसमें वाइसरा जो था यह लॉडड डफरिन था ठीक है लॉडड डफरिन था आपको याद भी होगा कि 18855 में इसके अस्थापना होई थी नेक्स्ट कुस्टन करेंगी क्यों सहयोग आंध्रोन को अस्थागित करने का कारण चारी-चारा का का था या फरवरी गांधिदी दुखी हो गया और स्थागित कर दिया उसका दिके अठाराओग सो तीरासी में जब इलबल प्रस्तूत किया गया उससे में वाइसराइं कौन था तो दीके जब इलबल प्रस्तूत किया यह शुरू हुआ था ठीक 860 में बहागीरत माजी के नितिरत में शुरू हुआ था अपसर नबहरा इसका भी हो जाएगा रुषकबदी के भारत में सती पर प्रतीबंद निमलिकित में से किस लगाए गया था तो चले नेक्स्ट को कर लेंगे अगला प्रश्ण है कि चोल प्रसासनिक प्रणाली की सबसे द्वितिय भी सिस्ता क्या थी इस इसका अंसर आप मुझे कमेंट करके बताएगा ठीक है चलिए उसके बाद देखेगा कि नमलिकित में से कौन सा बैपार के लिए भारत आने वाले यूरूपियों का सही करम है अब प्रश्ण को जरा भ्या ध्यान से पड़ेगा यहां बैपार के लिए भारत आने वाले यूरूपियों का सही करम ऐसा नहीं कि उन्होंने फैक्टरी का सव्धार करने वाडा समिती के सदस्य नहीं था कि यहां परहए इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा तो यहां पर देखे का फरवरी 1928 में मोटिलाल नहरू की अधिक्स्ता में भारत कि लिए समिधान का शाधार करने वाड़ी समिती का गठन किया गया समिती के सदस्य जो थे ये कौन कौन सी थी तेज बहादूर सप्रू थे सुभास्तेंदर वोस्त थे M.S. अने थे मंगल सिंग अली इमाम सुवेब कुरैसी और जी यार प्रधान थे ठीक है तो यहाँ पर देखेंगे तो आपका तेज बहादूर सप्रू भी दिया गया है ठीक है तो यहाँ पूछा गया है नहीं था नहीं थे मैंने अभी आपको बताया था कि इन लोगों का नाम तो था ज्वाला नेहरू और बल्लभाई पटेल इसमें नहीं थे तो अप्शन नमबर ई हो जाएगा इसका राइट अंसर ठीक है चलिए आगे बढ़ेंगे और दिख सिता सब्द का अर्थ होता था तो सिता सब्द का उप्यों किया जाता था यह राजक्य भूमी से राजसव की रुप में उसके जैम्स ऑगस्तस हिककी नामक एक आईरिस व्यक्ती के दौरब भारत में सुरू किया घया पहला समाचार पत्र कौन था तो देखिए गए 17-180 में तो यहांपर दिखेगा तो ब्रह्म समाज की अस्थापना आपको पता है किसंने किया था तो राजा रा मुहन रायं ने किया था ठीक है और अगे देखेंगे यहांपर पूछआ गया है की आगे चलकर के 1866 में ब्रह्भाजी उमाज हो गया छहाँख में 1868 में मौहन राह नहीं किया था और आगे चलके 1866 में ब्रह्म आसभाज दो भागों में वह इफ ज होगो पहला तेम्पन टायगूर के तहत आदी ब्रहतह में यहां पर दीखे आधी ब्रह्म समाध, यह सही दिया गया है, और दूसरा भारती ब्रह्म समाध, जिसका नत्रितु केसो चंदर शेन ने किया था, servant of India society servant of India society के अस्थापना गोपाल कृष्ण गोखले ने किया था ठीके तो ये M.G.Ranaday गलत हो जाएगा तद तो वो दिनी सभा के अस्थापना जो है देवेंदनाथ टैगोर ने राजाराम महन राय के विचारों को दुरस्त अस्थानों तक फैलाने के लिए किया था किस ने किया था तो ध्यान रखेंगे तो देवेंदनाथ टैगोर ने ये भी गलत है सत्यसोदक समाज के अस्थापना किस ने किया था सत्यसोदक समाज के अस्थापना जो है रामोसी किरिशक जथा का गठन महाराष्ट में बासुदेव बलवन्त फड़ के नहीं किया था ठीक है तो यह महाराष्ट हो जागा इसका राइटन सरु उसका बदी कियेगा किने मलेकित में से किसने राजतरंगनी नामक पुस्तक की रचना किये तो राजतरंगनी के लेखा क कलहन है कौन है फ्रेंट कलहन है ठीक है इसमें कस्मीर की इतिहास का वर्णन किया गया है उसका बदी के राजयरा मोहन राय की विशह में कौन सा कथन सही नहीं है यहां पर देखेंगे आप तो इन्होंने मिरातु लखबार और संभात कमुजी जैसे समाचारपत्र प्रकाश प्रहम समाच के सथाफना किया था इनकी मिरतिव घ्जास से हुई थी मैनिंजाईटिस के कारब हुई थी एवाला गल्त दिया इसक यहां वाला इसके बाद दिखेगा कि वेदु की और लौट och कणारा केसे ने दिया था तो वेदु की और लौट तो आभी मैं आपको बताया का राजाराम मोहनराय को कहा जाता है इस इने भारतियर पतल न्यक्त हो के लिए कोड़ी में विश्णुपद के रूप में की गई थी और इस अस्थम पर संस्क्रित में अभिलेख है चलि अगला प्रशन है कि भारती राष्टी कोंग्रेस के किस अधिविशन के अध्यक्सता महात्मा गांजी जी के द्वारा की गई थी तो 1924 का जो बेलगाब अधिविशन हुआ था इ उसका बाद next question कर लेंगे अगला प्रशन है कि नमड़िकित में से किस ने भारती सुधारसंग की अस्थापना की थी भारती सुधारसंग की अस्थापना जो है यह किया था केसवचंदर सेन ने केसवचंदर सेन ने Indian Reform Association के अस्थापना यानि कि भारती सुधारसंग के जीवक तो यह चिकित सक्त है अंगला प्रशन हमरा question number 81 करेंगे देखे question number 81 है कि किस भारती नेता को अंग्रेज द्वारा भारती असांती का जनक कहा गया है तो भारती असांती का जनक जो है यह कहा गया है बाल गंगाधर तीलक को अप्शन नमबर D राइट एंसर हो अगला प्रशन है कि French East India Company का गठन किस वर्स किया गया था फ्रेंच East India Company का गठन 1664 में किया गया था ठीक है और इसका सी हो जाएगा राइट एंसर ठीक है 1664 में किया गया था अगला प्रशन है कि नम्रेकित में से कौंसी घटना बुद्ध के जीवन से संबंदित अस्तिलों का सही सुमेलित नहीं है तो यहाँ पर देखेंगे फ्रेंट्स अगर हम बात करें तो गौतम बुद्ध का जो जनम है यह आपका कहां पर हुआ था तो इनका जनम जो हुआ था यह लुमनी में हुआ था तो यह वाला गलत दिया गया है ज्यान इनको जो है कहां मिले थी तो और मिर्ती उनकी लुमनी में हुई थी यह गलत है मिर्ती उनकी कूसी नगर में हुई थी तो यह उलट के दे दिया गया है पुछा कई सुमेलित नहीं है तो एक ही हो जाएगा एक से अधिक ठीक है चलो उसका बाद देखेगा कि 16 अक्टूबर 1905 को कोंसी एतिहासी घटना घटित हुई थी तो 16 अक्टूबर की दिन हुआ था बंगाल का विभाजन ठीक है 20 जुलाई 1905 को लौड करजन ने एक आधिस जारी करके बंगाल प्रांत को दो भागों में विभाजित किया था और 16 अक्टूबर को जो है यहां बंगाल विभाजन प्रभाई हुआ था कौन था तो यह वायसरा है था क्लियर चलिए अगे बढ़ेंगे नेक्स्ट कुस्सन कर लेंगे अगला प्रुशन हमारा कि भारती राष्टी कॉंग्रेस के निमलेखित करांती कारियों में से किस ने कहा था कि 1877 का विद्रोह पहला स्वतमत्रता संगराम है तो यहां कहा था अरंग जेव ने और अजीमाबाद नाम रखा था इसी ने सहाजादा अजीव ने क्लियर चलिए नेक्स्ट कुस्टन कर लेंगे अगला प्रश्ण है हमारा कि मारले मिंटो सुधार के विशे में कौन सा कथन जो है सही नहीं है इसमें से जो सही कथन नहीं है जब यहां बिल संत्रता संगराम के दोरान घटित हुई नेमलेखित गटनाओं का सही कालन क्रम क्या है बिलकुल क्रम से बताना है तो यहां पर देखेंगे फ्रेंड्स आपका चंपारन सत्यागरा हो जाएगा 1917 में ठीक है उसके बाद अहमदाबाद मील हो जाएगा आपका यह फरवरी मार है उसके बाद देखें नेक्स्ट कोस्टन है अगला कोस्टन के निमलेखित में से कौन एसेमली बंकार्ण में सामिल था या पुछा जा रहा है बताए राइट अंसर इसका क्या हो जाएगा तो देखेंगे आठ अपरेल 1929 को बगत सिंग और बटु केस्वरदत ने विधान को जो है 12 जुन 1929 को आजिवन निर्वासन यानि की कालापाना की सजा सुनाई गई थी ठीक है और 23 मार्च 1931 को इनको फासी दें गई थी भगत सिंग सुकदेव और राजगुरु को ठीक है फ्रेंस लाहावड स्रडेंतर केस में तो यहां पर दिखेंगे असमली बंकार्ण हो जाएगा अमुक्त मल्याद नमक महाकावे की रसना किसे ने किया था त अमुक्त मल्याद की रसना किया था है इसके रSA किया है किसने तो दिखिण रूषण रखेंगे इनकी और रसना है जौन शूम्हान इदिशान रखेंगा चलो गल전 PP कि थियो सोफिकल सोसाइटी के अस्थापने किस ने किया था तो मैडम बुलावत सिकी और करनल अलकाट के द्वारा किया गया था उसकवधिक 1857 के विद्रोह के दमन बाद ब्रेटिस सरकार द्वारा भारती सिनक पुर्ण गठन के लिए किस आयोग का गठन किया गया था तो य अफ्रिका से अपने लंबे प्रवास के बाद मात्मा गांधी भारत वापस कबाए थे तो गांधी जी वापस आया थे 9 जनवरी 1915 को इसलिए 9 जनवरी के दिन प्रवासी भारती दिवस प्रतेक वर्स मनाय जाता है निमलिकित में से किस सिख गुरू ने आदी गरंत का संकल किया था गुरू अर्जुन देव ने यह सिखों के पांच भी गुरू थे गुरू अर्जुन देव ठीक है अगला प्रशन कुस्ट्स नमबर 97 देखें कि नमलिकित में से किस नेता को गांधी जी ने अपना राजनितिक गुरू माना था तो गांधी जी के जो राजनितिक गुरू थे यह कॉन थे तos जी गुपाल क्रिष्न ए गोखे ले थे वर्ना किलर प्रेश पारित किया था तो यह लोड लीटन के समें मां पारित किया थै और यहां 1888 मां पारित किया गया था ठीक है और इसको निरस्ट किया था लौ रिपन ने ठीक है चेले अगला प्रशन किया गया था रॉलक्ट एक्ट जो है यहाँ पारित किया गया था तो फ्रेंट्स यहाँ सेडिशन कमिटी के सिफारिशु के अधार पर अप्सन नमबर इसका राइट अंसर हो जाएगा ठीक है में सेडिशन कमिटी के द्वारा रिपोर्ट त्यार की गई थी चलिए नेक्स्ट कुर्शन कर लेंगे अगला प्रश्न है हमारा कि भारती राष्टी कोंग्रेस के पहले अधिवेशन के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है यहाँ पर बताए कौन सा कथन सही नहीं है तो टोटल बहत्तर प्रतिनिद्यों ने सामिल लिया था यहां पर देखेंगे बिरासी दिया गया गया अठारस अपचासी बंबे में यह हुम इसके अध्यक्स थे यह हुम नहीं थे डवलू सी बनर जी इसके महासचिव यह उल्टा दिया गया यह गलत हो जाएगा डवलू सी पहला सही है डी जो है यानि के ए और डी सही है बाकी बी और सी गलत है तो गलत पुछा गया तो एक साधी किसका राइट अंसर हो जाएगा उसका बचली अगला प्रसन देख लेते हैं कि नेमलिकित में से किसे भारती प्रेश का मुक्तिदाता कहा जाता है तो भारती जो हुआ था यह चोटा नागपुर के हो और मुंड़ा अधिवासियों ने 1822 में कमपणी के सनाव को चुनावती दी और पुना वर्ष 1831 में उन्हें ललकारा और वर्ष 1837 तक इस सेत्र में असानती बनी रही थी ठीक है हो और मुंड़ा अधिवासी अंग्रेज द्वारा शीवम बर्तमान जहारपगंड़ पर कबजा करने की विर्ध थे तो यह आपका सेवम हो जाएगा नेमलेखित में से कौन सा इगम सही सुमिलित नहीं है यहां पर पताएगा सही सुमिलित नहीं है तो यहां पर देखीएगा सुरेंद्रनाथ बनर्दी इन नेशन इन सब्सक्राइब कर लिए निर्वाचित कर लिया गया था दादा भाई नौरोजी को अगला प्रशन कर लेंगे हम कि निम्नकित में से कौन सा बिहार सोसलिस्ट पार्टी के संस्थापक था बिहार सोसलिस्ट पार्टी के संस्थापक तो देखे इसमें रामसिर्थ बेनिपूरी थे उसका लवाँ अगर हम बात करें तो गंगा सरंद सिनहा भी थे ठीक है और राम रामानंद मिस्र भी थे तो यहां पर देखे रामानंद मिस्र भी दिया गया है तो एक साधी किसका राइटन सरह हो जाएगा किलियर जप्रकास नरायन थे उसका बाद फुलन प्रसाद बर्मा भी थे तो इन सब का नाम याद रखना और 1934 में इसका विद्वत गठन की किया गया था पटना में और इसके अध्यक्सता किसने किया था तो यह आप मुझे कमेंट करके बताएंगे अध्यक्स कौन थे और महा सची तो इसके जप्रकास न इसी ने करवाया था ठीके सर एकबर के नाम से अपने पड़ा भी होगा सर एक अकबर के नाम से जो है दारासी को जो कि साजहां का पुतर था इसी ने करवाया था चलिए उसका बाद नेक्स्ट कुरूशन कर लेंगे कि 1940 की लहावर प्रस्ताव का उदेश से था 1940 के लहावर प्रस्ताव का उदेश से था मुस्लिमों के लिए एक अलग राजिक का गठन option no.a इसका right answer हो जायागा ठीके चलिए लहावर प्रस्ताव एक अप्चारिक प्रस्ताव था जिसमें एक अलग मुसलिम राजिके निर्मान के मान की गई थी और इसे 23 मार्च, 23 मार्च, 1940 यानिक 1940 को पारित किया गया था अगला प्रशने के नमलेकित में से कौन सा गांधी इर्विन समझावता का परिणाम नहीं है गांधी इर्विन पैक्ट जो हुआ था ये हुआ था 5 मार्च 1931 को 5 मार्च 1931 को हुआ था देखे पूछा गया है कि इनमें से कौन सा परिणाम नहीं था यहां पर ध्यान दिजेगा देखे सविनावग ग्यांधरण को समाप्त करना बिलकुल था ये खिलियर उसके बाद देखे कॉंग्रेस के दूसरे गोल में समलन में सामिल होने के लिए समामत होना ये भी था उसके बाद ब्रेटिस सरकार्दवरा भारती राश्टे कॉंग्रेस की गतिविदियों पर अंकुष लगाने है थिफवारित सभी उदेशों को वापस लेना ठीके उसके बाद अगर हम बात करें कि British सरकारत बरार नमक पर आरोपित कर को समाप्थ करना यह भी था ठीक है यह भी समिते हुए थी कि British नमक पर आरोपित कर हटा देंगे क्लियर और यह भी था आपका सभी वापस लेना तो सभी थे तो पुछा गया नहीं था तो option number E सकर राइटन सर हो जाएगा क्योंकि सभी था सामोगड का यूद हुआ था तो सामोगड का यूद यह हुआ था किसकी बीच में तो फ्रेंट्स यह जो हुआ था यह हुआ था दारासिको और और अरंजिव के बीच में ठीक है यह दोनों साहजां के पूत्र थे और इने के बीच में सामोगड का यूद हु 42 में आया था और इसका सी राइट अंसर हो जाएगा चलिए और इस मिशन करने तिरुट एश्टेफोर्ड क्रिप्स के दवारा किया गया था चलिए नेक्स्ट कुस्षन कर लेंगे अगला प्रशन हमारा कुस्षन नंबर यहां पर दिखिए 113 कि वर्स 1949 में कॉंगरेस के अधक्स बनने के लिए सुबासंद बुस द्वारा कौन पराजित हुआ था तो पराजित हुए थे कौन तो पटाभी सिता रमया अप्सर नंबर इसका सी राइटन सरो जागे यह गांधी जी के कैंडिडेट थे उसका बढ़े कि होईसल राजमंस की राजधानी कहां थी तो हैसलों की राजधानी जो थी यह द्वार समुद्र थी ठीक है द्वार समुद्र थी ध्यान रखिएगा चली नेक्स्ट कुस्चन कर लेंगे अगला प्रश्न कि बिहार के निमलेकित में से किस जिले का प्रा से यह कौन-कौन से थे तो देखे इसमें लॉर्ड पैंथिक लॉरेंस था सर एस्टोफर्ड क्रिप्स था और एबी अलगजेंडर था यहां पर देखिएगा विलियम उड नहीं था ठीक है उसके बाद यहां पर देखिएगा तो आपका लॉर्ड बेबल जो है लॉर्ड ब नहीं थे उसका बद चलिए अगला प्रशन कर लेंगे नेक्स्ट कोस्टन कर लेंगे कि रॉबर्ट का लाइव द्वारा नेमलेकित में से किसे बिहार का नायव दिवान ने किया था तो यहां किसको किया गया था यहां सिताब राय को किया था उसके वर्स 1822-23 में भूमिच विद्रो का नेत्रित जो है यह गंगा नारायन सिंग ने किया था ठीक है चलिए उसका बद अगला प्रशन करेंगे नेक्स्ट कोस्टन है हमारा कि नेमलेकित में से कौन पारिस्थितिक अनुकरमन की प्रवस्था है बताइए तो देखिए वहां प्रकरम जिसके द्वारा क चैतर में पाई जैने वाली वनस्पति और जंतु प्रजातियों के समाई के साथ दूसरे सम красив में परवर्तित हो जाते हैं या दूसरे सम्दाय उनका अस्थान ले लेज़े है पारिस्थितिकी अनुकरम कहलाता है ठीक है और यहां जो अनुकरम होता है क्मर्करण इसमें वि और इस्तिरी करण यहां दिखिए इस्तिरी करण भी यहां पर लिया गया है、 नुडेसट यहहां कि मैंने पहले इंगा था वनसपती रहिता थख्या है नुडेसन थो अप्शन एक से अधिक से करेक्ट आसर हो जाए ABC यहाँ पर दीके विहार में पूछा गया निमलिकित मैला स्वतंतुरता सिनानियों से कि इसने भगत सिंह को दिए गया मिर्तिदन की वाज उठाने के लिए लोगों को संघठित किया था कुसुम कुमारी-देवी अगला पूश्न या देखे भारत के निम्नलीकित है से किस वायसराय के काल में जो है यहां पर देखिए किस वायसराय के काल के दोरान जो है भारत की राजधानी कुलकता से दिली अस्तानांतरित की गई थी तो बताए इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा तो यह लौड होर्डिन किसम है दिली दरवार का आजन किया गया था यहां पर देखेगा गुफकराल मुखिरुप से किस काल से संबंदित प्रमुक पुरा तात्विक अस्तर हैं बताइए तो फ्रेंट्स यहां यहां नौपासान काल से हैं ठीक है बूर्ज हों स्री श्री नगर जम्मुक समीर का पुरा तत्विक महत वाला एक प्रमुक नौपा ड्वारा कैसरी हिंद की उपाधी अधि ग्रहन करने के समें वाइसरा है कौन था तो वाइसरा पुछा गया है तो उसमें वाइसरा जोथा यह था लॉड लीटन रिटन थीक है लोड लीटन था चलिए अगला प्रशन करेंगे next question कर लेंगे अगला प्रस्केडिया ना मुर पुष्टक लेकी है तो यह जोहारला नहेरु की पुष्टक है मोरे प्रसाष्णा में इस्तीतmeं से कौन साथ है चीरांध है द्यान रखेंगे सारं जिला में चिरान चले उसका पर सिंदुह घाति के विशय में निमलिकित मीन से कौनसा कथन सही नहीं है यहाँ पर देखे नहीं है तो फुर्जालीय वला बाग सखाले कारण इससे निलंभित कर दिया गय ilyas ऑस्योग कहन charm here करण कारण इससे निलंभित किया गया था जो कि 50 वरवरी 1922 को च और धाट गांधी जी ने म्लेकित मैं सध्सकाथ पत्र के साथ जो है नहीं जुडे थे तो देखे राइट ऑन सर इसके क्या हो जाएगा यहां पर देखेगा इसका जो गूत हो जाएगा सब्सक्राइक यूगांतर हो आगया था तो गांधिजी जो नय समिधान की लेखाक थे तिलक और चितरंजन दास की सवयोग चाहते थे लेकिन काम के दबाव के कारण उनके साथ काम करने में सक्षम नहीं थे इसके बजाएँ एनसी केलकर और आईबी सेन तीलक और चितरंदन दास कांधिती के स्वयो करने के लिए चुने गये थे तो केलकर तीलक उसका बाद देखे आईबी सेन और कौन थे इसमें तो यहां पर एक साधिक इसे हो गया उपसोन मबर ऐ इसका राइट अनसर हो जाएगा ठीक है communic어도 6 तीलक तो सुमेलित यहां पर देखिए गाज कोंसा राज जो है उसके पाद यह पर नहीं पूछा गया है यहां पर देखेंगे यह जो गांधार दिया गया है गांधार राज्य जीवन से संबंदित नहीं था तो अपसे नमबर 20 इसका राइट अंसर हो जाएगा बाकी सभी संबन्दी था उसका बाद next question करेंगे कि करपूर मंजरी की रचना निमलेकित में से किस न की है तो करपूर मंजरी जो है संस्कृत के परसिद नाटक कार यूम कावे मिमानसक राज सिखर के द्वारा रचित एक क्राकीरत का नाटक है तो यह का होज्य एगा राज सेकर के द्वारा उसकपद की पूचाएक कौन सब्सक्राव सुमेलित नहीं है तो यहाँ पर दिखेगा कि चार्टर अधियम नहीं है यह डिखेगा है बाहरत सरकार अधियं Here भारत परिशत दन्यम सही फिर इंडिया एक्ट 1772 ये गलत दिया गया है ठीक है देखें पीट्स इंडिया एक्ट 1784 को इस्ट इंडिया कंपनी एक्ट 1784 भी इसको कहा जाता है तो 1772 नहीं होगा 1784 नहीं होगा तो अप्सन नमर इसका डी हो जाएगा राइट अंशर उसके बा तो सही करम बताना है सबसे पहले उसके बाद फिर उसके बाद यहां पर देखिए वारन हैस्टिंग फिर मेटकॉफ फिर डॉलहोजी फिर लॉड कैनिंग तो आपसे नमर ए राइट इंसर इसका हो जाएगा सेडलर आयोग का गठन कब किया गया था तो सेडलर आयोग जो था इसका गठन किया गया था सर माइकल सेडलर के अधक्सता में ठीक है बक्तियार खान का मकबरा अगला प्रशन हमारा की निमलेकित में से किसे ने पटना सहर को अजीमाबाद नाम दिया था तो अजीमाबाद जो नाम दिया था ये दिया था किसने तो अजीम उससान ने ठीक है ये औरंगजिव का पोत्र था उसकावा देखेगा कि नमलेकित में से किस मुगल समराट के द्वारा कस्मीर के सासक ये सुपसा चक को बिहार में निर्वासित किया गया था तो फ्रेंट्स बिहार में जो निर्वासित किया गया था ये किया गया था अकबर के द्वारा अगला प्रश्णी की निमलकित में से कौन मजबपरपूर बमकांड से जुड़ा था तो खुदिराम भोस थे और प्रफुल चाकी थे तो उपरिक्त में से एक साधिक इसका राइट अंसर हो जाएगा ठीक है ध्यार रखिएगा 1908 मजबपरपूर कांड निमलकित में से किस सेत्र में अस्थाई बंदोबस्त की सुरुवात की गई थी तो यहां की गई थे बंगाल में अस्थाई बंदोबस्त की सुरुवात लौड करनवाल इसने ठीक है चलिए उसे वाएद सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है पुझेगा कि इसको लिखा किसने था तो बिस्मिल अजिमाबादी ने निमलकित में से कौन सा राधिमंस को नौज का त्रिकुन का हिस्सा नहीं था तो अल्रेडी इस प्रशन को मैंने आपको करा भी दिया है ठीक है तो बताई इसका राइट अंसर क्या हो जागा तो यहां प रॉकों का यात्री था रहला इसकी प्रसीद्ध पुस्तक है याद रखिएगा उसका बद देखिएगा कि निमलकित कि सिक गुरू में से किसका जनम बिहार में हुआ था तो बिहार में जो है हुआ था गुरू गविंद सिंग जी का जनम और डी राइट इंसर इसका हो और शूफ्द गोपाल कृष्न ने हम ओपसोर इसका हो जाएगा रिट इंसर ठीके बनार्स अधिविस्टप्हम गोपाल कृष्न गोख रेजी ने किया था इसको बदेकी निमलीगित पर से कॉन सी घट्ण है अपने वर्ष के सांथ सही सुमलेथ नहीं है यहां पर देखिएगा सही सुम्रित नहीं है बिहार में ब्रेटी सासन का विस्तार 1777 सही है बक्सर का युदि जो है सत्रसो पैंसर्ट नहीं होगा सत्रस चौंसर्ट होगा बंगाल कास्तकारी अधिनियम बंगाल टैनेंसी एक्ट 1850 सही है कोंग्रेस का 28 वाज वेशन जो हुआ था यह 1910 में नहीं हुआ था यह आपका हो जाएगा 1912 हमें ठीक है तो यह भी गलत है तो एक सदिक राइट अंसर इसका हो जाएगा उसका बदेखेगा कि चेरो विद्रो हुआ था चेरो विद्रोज हुआ था यह व सर्दार भूसंसिंग सिंग में नत्रत्युम हुआ था ठीके 40 विद्रोग 18 18 में इस प्रेंडिया कमपनी की विरुद्म हुआ था ओप्षन नबर ए राइट अंसर हो जाएगा अपना एक स्कोर बता दिजिए और प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजेगा और जाद जाद इसे से आज़ेगा